फ्राइडे को आप किस तरीके से निफ्टी बैंक निफ्टी को ट्रेड करोगे, ट्रेड का लॉजिक क्या है, चलिए हम समझ लेते हैं। कल है आ, कल होने वाला है फ्राइडे, तो कल का दिन मार्केट डिसाइड करेगा कि मार्केट को नेक्स्ट वीक किस डायरेक्शन में ट्रेड करना है, ठीक है। तो कल का मार्केट डेफिनेटली एक ट्रेंडिंग मार्केट हमारे लिए हो सकता है। एंड यहाँ पर अगर देखेंगे बैंक निफ्टी को डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर देखोगे तो एक्सपायरी एज पर एनालिसिस कल जिस टाइप का मैंने एनालिसिस करके आप लोगों के साथ शेयर किया था, एंड वहाँ पर मैंने क्लियर कट बताया कि डे का लो अगर क्रॉस करेगा तो मार्केट डेफिनेटली नेगेटिव हो सकता है। और जैसा कि अगर मैं आपको बताऊँ तो देख सकते हो जैसे ही मार्केट ने डे का लो क्रॉस किया यहाँ पर, एंड उसके बाद थोड़ा सा गैप अप हुआ, जैसे डे का लो क्रॉस किया फिर कंटिन्यूसली सेल के लिए आया मार्केट। नीचे में जो सपोर्ट आपको बता बता रखा था बयालीस चार सौ का, बयालीस पाँच सौ का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, उसी के आसपास मार्केट आया, उसके नीचे गया इंट्राडे में, लेकिन फिर से उसके ऊपर क्लोजिंग किया। क्लोजिंग सिक्स हंड्रेड के आसपास हुई है, यानी कि फाइव हंड्रेड का अभी भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह हमारे लिए काम कर रहा है, ठीक है। अभी एक्सपायरी हो चुकी है तो अब मार्केट कल का दिन डिसाइड करने वाला है। कल अगर कल अगर मार्केट में एक ग्रीन कैंडल बनकर इसके आज का जो डे है ये इसको क्रॉस कर जाता है तो फिर आने वाले टाइम के अंदर 500 का लेवल जो हमारे लिए बना हुआ है, रेजिस्टेंस कंटिन्यूसली बना हुआ है लगभग तैंतालीस पाँच सौ का रेजिस्टेंस, ये आने वाले आने वाले टाइम में हमारा डेफिनेटली ये ब्रेकआउट होगा, ठीक है। चलिए 50 मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ, वहाँ पर मैं आप हम देख लेते हैं किस तरीके से मार्केट को ट्रेड करना है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखोगे कंटिन्यूसली अभी हम आ, कुछ टाइम से कंटिन्यूसली लास्ट एक्सपायरी से देखोगे इस तरीके का हायर हाई बना रहे थे, लेकिन मोमेंटम धीरे धीरे स्लो होता जा रहा था और फाइनली जब इसमें नीचे की तरफ ब्रेकडाउन यहाँ पर हुआ उसके बाद देखो फास्ट मोमेंटम में कंटिन्यूसली मार्केट नीचे आया। इस स्विंग को हम यहाँ पर क्रॉस कर चुके हैं, अब एक बार तो क्रॉस कर चुके हैं, यानी कि फिर से इसी के आसपास अभी हम ट्रेड करें 600 का क्रॉस लेवल क्रॉस किया। अगर फिर से अगर हम इस 500 और 400 के नीचे अगर ट्रेड करना स्टार्ट करेंगे तो डेफिनेटली मार्केट में सेलिंग प्रेशर रहेगा, फिर से मार्केट एक लो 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 लेवल पर जाने की कोशिश करेगा, ठीक है। फिलहाल अगर मार्केट में बात करूँ बाय के लिए तो आपको सिंपल यहाँ पर हमको एक ट्रेंड लाइन ट्रेंड लाइन दिख रही होगी, इस ट्रेंड लाइन का जैसे ब्रेकआउट होगा फिर हम बाय के लिए प्लान करेंगे। इंट्राडे में यहाँ पर आपका एक बाय के लिए प्लान हो सकता है, जैसी मार्केट इस स्विंग को निकालता है तो आप यहाँ पर एक बार बाय के लिए प्लान कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर एक छोटा सा मोमेंटम हो सकता है इंट्राडे के अंदर हो सकता है, उसके बाद फिर से मार्केट नीचे की तरफ आ जाए, लेकिन एक बार आपके लिए इनिशियली मूव हो सकता है, ठीक है। टारगेट आपका ये हो सकता है, यहाँ तक का टारगेट हम प्लान कर सकते हैं नाइन हंड्रेड तक। अगर यहाँ से ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होता है तो 900 हमारे लिए एक रेजिस्टेंस होगा, बयालीस हज़ार नौ सौ का लेवल हमारे लिए रेजिस्टेंस होगा, तो ये ऊपर में ये आपके लिए टारगेट होगा, ठीक है। सेल के लिए बात करूँ, जैसे डे का लो मार्केट क्रॉस करता है बयालीस चार सौ के नीचे, साढ़े तीन सौ के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तो इसके नीचे हम सेल के लिए प्लान करेंगे। I hope ये चीज़ क्लियर है बैंक निफ्टी को किस तरीके से ट्रेड करना है। अभी नेक्स्ट नीचे में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कौन सा दिख रहा है हमको, तो एक, एक छोटा सा सपोर्ट हमको यहाँ पर दिख रहा है, लगभग बयालीस हज़ार का लेवल है, सॉरी बयालीस हज़ार एक सौ का लेवल है। अगर ये एक सौ का लेवल क्रॉस करता है फिर आने वाले टाइम के अंदर फिर से एक नया लो लगा सकता है मार्केट, फिर से नीचे की तरफ आ सकता है, इकतालीस हज़ार छह सौ का लेवल टेस्ट कर सकता है, ठीक है। तो ये लेवल से सारे लेवल्स आप मार्क कर सकते हो अपने लैपटॉप कंप्यूटर मोबाइल के अंदर, और ऊपर में ये कुछ दो लेवल्स और है, इसको भी आप मार्क कर सकते हो। ये लेवल हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हम बात कर लेते हैं निफ्टी के बारे में। निफ्टी को अगर हम देखेंगे यहाँ पर तो एक बार मैं डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ एंड डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर हम थोड़ा सा समझे तो मार्केट देख सकते हो इसी तरीके से काम करता है। अगर कल का दिन डिसाइड कर लेंगे, अगर कल का दिन मार्केट ग्रीन कैंडल बना लेता है एंड एक अच्छी ग्रीन गैप अप होने के बाद एक अच्छी ग्रीन आज का जो डे हाई इसके आसपास निकल जाता है, तो फिर डेफिनेटली मार्केट इस तरीके से एन पैटर्न बनाकर वो ऊपर की तरफ निकलेगा, यहाँ पर ब्रेकआउट देगा आने वाले टाइम के अंदर, ठीक है। बट वो बात वही है कि यहाँ पर हमको एक ग्रीन कैंडल बनना जरूरी नहीं बनता है, तो फिर डेफिनेटली मार्केट जो है नीचे की तरफ ये कंटिन्यू कर सकता है, ठीक है। आज भी हम देखेंगे तो मार्केट में काफ़ी अच्छा सेलिंग प्रेशर रहा, लेकिन end of the day definitely हमको एक रिकवरी देखने को मिली। अठारह हज़ार का जो लेवल था उसी के आसपास मार्केट क्लोज किया, इसके नीचे गया इंट्राडे में, लेकिन फिर से रिकवरी आ गई। तो यानी कि अठारह हज़ार का लेवल अभी भी हमारे लिए एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा है, बस इसके ऊपर अच्छे से सस्टेन करना चाहिए और एक ग्रीन कैंडल बनाकर फिर से ऊपर की तरफ निकल गया, डेफिनेटली मार्केट में इस टाइप की ग्रीन कैंडल यहाँ पर बननी चाहिए, ठीक है। लास्ट टाइम जब नीचे से रिवर्सल आया था, जिस टाइप की ये ग्रीन कैंडल बनी थी, इसी टाइप की अगर यहाँ पर एक बड़ी ग्रीन कैंडल बन जाती है तो डेफिनेटली फिर ये मार्केट आसानी से इस लेवल को जो रजिस्टेंस अभी हमारे लिए बना हुआ है इस लेवल को मार्केट निकाल लेगा, ठीक है। अभी मैं फिफ्टी मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लेता हूँ, वहाँ पर हम देख लेते हैं। फिफ्टी मिनट पर देखोगे तो डेफिनेटली मार्केट अभी लो लो बना रहा है, तो सेल साइड हम ज़्यादा अग्रेसिवली रहेंगे, बाय साइड अग्रेसिव नहीं रहेंगे। इस तरीके से देखो मार्केट नेगेटिव प्राइस एक्शन बनाया है, तो डेफिनेटली सेल साइड जब भी अपॉर्चुनिटी मिलेगी हम ट्रेड करेंगे। पहला ट्रेड कहाँ पर मिलेगा, यहीं पर जहाँ पर मार्केट क्लोज किया है, ठीक है। यहीं पर <clears throat> इसी लेवल के आसपास अगर आप देखोगे अठारह हज़ार के लेवल के आसपास से, तो ये डेफिनेटली मार्केट इंट्राडे में नीचे की तरफ ब्रेकडाउन किया, लेकिन अठारह हज़ार के आसपास ही मार्केट आकर क्लोज किया। तो पहले हम यहाँ पर ओपन होने के बाद कोई भी रेड कैंडल बन रही है तो हम पहले सेल के लिए प्लान करेंगे, ठीक है। अग्रेसिवली बाय के लिए प्लान नहीं करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे बाय के लिए। यहाँ पर अगर मार्केट ओपन होने के बाद आधे एक घंटे कंसोलिडेट करता है, उसके बाद अपसाइड ब्रेकआउट देता है, तब हम कॉल बाय कर सकते हैं। अदरवाइज हम वेट करेंगे पहले पाँच पाँच मिनट में भी अगर एक रेड कैंडल बनाता है, नीचे की तरफ ब्रेक करता है, तो हम सेल साइड ट्रेड करेंगे, ठीक है। क्लोजिंग प्राइस के आसपास अगर मार्केट ओपन होता है पचास पॉइंट ऊपर या पचास पॉइंट नीचे, तो ठीक है। बाकी डे का लो क्रॉस करते ही मार्केट नेगेटिव हो जाएगा, तो इसके नीचे डेफिनेटली हम सेल के लिए प्लान कर सकते हैं। बाय के लिए अठारह हज़ार के ऊपर निकलेगा, अठारह हज़ार के ऊपर निकलने के बाद ही हम बाय के लिए प्लान करेंगे, अग्रेसिवली प्लान नहीं करेंगे, क्वांटिटी कम रखेंगे, ठीक है। बाकी ऊपर में टारगेट हो सकता है अठारह हज़ार एक सौ आपका टारगेट हो सकता है, मेजर रेजिस्टेंस यही अठारह हज़ार एक सौ के आसपास, अठारह हज़ार एक सौ से एक सौ तीस का लेवल है जो कि एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, तो यहाँ तक का आप टारगेट प्लान कर सकते हैं। डेफिनेटली अगर ऊपर की तरफ मोमेंटम हुआ तो यहाँ पर डेफिनेटली एक रेजिस्टेंस फेस करेगा। नेक्स्ट टारगेट है अठारह हज़ार दो सौ पचास, ठीक है। नीचे में बात करूँ तो ये स्विंग लो हमारे लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम करेगा, तो अगर नीचे की तरफ आता है मार्केट तो डेफिनेटली अठारह हज़ार लगभग आठ सौ का लेवल या फिर सात सौ अस्सी का लेवल स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम कर रहा है, तो आठ सौ से सात सौ अस्सी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो यहाँ तक मार्केट नीचे की तरफ आ सकता है। चलिए अब बात कर लेते हैं स्टॉक के बारे में, कौन सा स्टॉक है इंट्राडे में ट्रेड कर सकते हो। पहला स्टॉक मुझे दिख रहा है एम्फोसिस, जो कि मैंने कल आपको दिया था बाय के लिए, ठीक है। कल आज इसमें ब्रेकआउट नहीं हुआ तो डेफिनेटली कल अगर इस लेवल का डेफिनेटली ब्रेकआउट होगा तो एक शानदार तेजी देखने को मिल सकती है। तो तीन दिन से मार्केट इसी हाई लेवल के आसपास क्रॉस कर रहा है एंड यहीं पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। जैसे इस रेजिस्टेंस को निकालेगा मार्केट में एक तेजी होगी, तो डे के हाई के ऊपर हम इसमें बाय के लिए प्लान कर सकते हैं, एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक की बात करूँ सेल के लिए तो एक स्टॉक मुझे दिख रहा है ट्रेंड, इस स्टॉक को देखोगे तो कंटिन्यूसली मार्केट इस लेवल के आसपास जो पहली बार आया एक शानदार मोमेंट हुआ, थोड़ा सा ऊपर गया फिर से नीचे आ गया, ठीक है। अगर इस लेवल को मार्केट नीचे की तरफ निकालता है, जैसा कि कल वो जो स्टॉक मैंने आपको दिया था सेल के लिए, सेम कंडीशन वही भी दिख रही है। तो इस तरीके से इस लेवल को अगर निकालता है मार्केट तक बड़ी गिरावट होगी, तो इस, इस, इस डे के लो के नीचे हम इसमें सेल के लिए प्लान करेंगे, ठीक है। तो डे का लो क्रॉस करने के बाद हम इसमें सेल कर सकते हैं। I hope ये चीज़ क्लियर है किस तरीके से निफ्टी बैंक निफ्टी को ट्रेड करना है, किस तरीके से स्टॉक, स्टॉक को ट्रेड करना है। जिन लोगों ने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, इसको जाके ज्वाइन करो। लाइव मार्केट के दौरान कोई भी ट्रेड वगैरह होता है आप लोगों के साथ में शेयर करता रहता हूँ। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay bye.